गाईज अगर बाकी लोगों के जैसे आप भी ये सोचते हैं कि हेलिकॉप्टर दो शब्दों से मिलके बना है जिसमें से पहला शब्द है हेली और दूसरा शब्द है कॉप्टर तो आप लोग गलत हैं Actually helicopter बना तो दो शब्दों से मिलके ही है लेकिन वो दो शब्द heli and copter नहीं है वो दो शब्द है helico and tur जिसमें helico का मतलब होता है spiral और tur का मतलब होता है wings यानि की spiral wings Guys ये amazing information आपको कैसे लगी chat section में जरूर लिखेगा और अगर आप ऐसी amazing facts and motivational videos देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को subscribe करेगा वीडियो को share करेगा और like करना मत बुलेगा मिलता अगली वीडियो में अक्सर ऐसा कहा जाता है कि एक आदमी औरत को कभी नहीं जान सकता जिसे Alan Francis और Cindy Cashman ने लिखा है अब ये book actually 128 page की है और आप जानके हरान रह जाओगे कि ये 128 page की book पूरी तरह से blank है खोलेंगे तो अंदर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है अब उसमें क्यों कुछ नहीं लिखा हुआ ये तो आप समझी गए होंगे लेकिन ये 128 page की blank book best seller book है अब ये क्यों बिकरी है इसका तो मेरे पास कोई जबाब नहीं है ये एक चर्चा का विशह है बाइद वे ये information आपको कैसे लगी चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे amazing videos के लिए YouTube पे हमारे चैनल को subscribe कर लिजेगा वीडियो को share करिएगा और like करना मत भूलेगा बिलते अगली वीडियो में आम तोर पे restaurants में खाना plastic disposals में दिया जाता है लेकिन ये plastic के disposals हमारे environment के लिए तो खतरनाक है ही हमारी सेहत के लिए भी अच्छे नहीं होते और इसी का solution निकाला है बैंगलोर की दो महिलाओं ने जिनका नाम है शैला जी और लक्ष्मी जी जिनोंने 100% organic table cutleries बनाई है अब इन table cutleries की खास बात ये है कि इनमें खाना खाने के बाद आप table की in cutleries को भी खा सकते हैं क्योंकि ये table की cutleries दालों और मसालों से ही बनाई गई है और 100 से भी जादा flavors में available हैं अगर आप इन्हें ना भी खाना चाहें और इन्हें dispose कर दें तो ये 100% bio degradable है और आप इनमें ice cream से लेके hot soup तक यानि की गरम खाने से लेके ठंडी चीजें तक परोज सकते हैं आपको ये wonderful invention कैसा लगा चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे amazing videos के लिए YouTube पे हमारे चनल को subscribe कर लीजेगा वीडियो को share करेगा और like करना मत बुलिएगा मिल तक लिए वीडियो में NASA ने mission Mars के तहत मंगल ग्रैप पे 18 फरवरी 2021 को Perseverance rover को successfully land करवाया था और ये एक बहुत बड़ी उपलब्दी थी लेकिन क्या आपको पता है कि इसी mission में भारतिय मूल की अमेरिकी scientist guidance and control operations को lead कर रही थी और उसी ने पूरी दुनिया को NASA की इस उपलब्दी के बारे में बताया भी था guys उनका नाम है स्वाती मोहन और वो 1983 में Bangalore में पैदा हुई थी guys आपको स्वाती मोहन की success के बारे में सुनके कैसा लगा chat section में जरूर लिखेगा और ऐसे amazing videos के लिए YouTube पे हमारे channel को subscribe कर लीजेगा और अगर आप Instagram पे देख रहे हैं मत बोलेगा मिलता अगली video में